देखे आज असाम की हर व्यक्ति में एक बड़ा उत्सा है कि आम आदमी पार्टी और अर्विंग केजरिवाल जी ने ये तैक किया है कि आसाम के तीन लोग हम सभा सीट में आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी और तीन लोग सभा सीट से हम संसद जिता कर संसद बेजएंगे और इसमें डिब्रुगर में हमारे जो लोग सभा के प्रत्याशी है चैंडिडेट है मनोज धनवार जी है हमारे साथ है तो सब से पहले चुनाव का गैम्पेन अनौंस नहीं हुआ है चुनाव की तारीक अनौं दिल्ली से आया हूँ और पूरे आम आर्मी पार्टी का समर्थन पूरी नैशनल लीडर्शिप का समर्थन डिब्रुगर के कैंडिडेट के साथ हम कंदे से कंदा लगा कर लड़ेंगे और डिब्रुगर के हर लोगों तक हमने जो आज पहला कैंपेइन कल लॉंच किया है लेकिन वो अकेले चुनाव नहीं लड़ेंगे असाम का हर व्यक्ति दिब्रुगर का हर वोटर चुनाव लड़ेगा और असाम में केजरिवाल जी को जिताएगा क्योंकि तभी एक इमानदार सरकार इमानदार नेता चूज होगा जो लोगों के मुद्दे पे आज अपने बचों को अच्छी शिक्षा देने के लिए पैसे नहीं है, सरकारी स्कूल का देखो क्या हाल है, कॉलेज का इंतजाम नहीं है, हॉस्पिटल, क्लिनिक, कुछ नहीं है, महेंगा इतनी बढ़ती जा रही है, लेकिन आम आदमी पार्टी की, अर्विन केजिवाल जी की सरकार जो दिल्ली में काम कर रही है, वो unprecedented है, कभी इतिहास में किसी सरकार ने ऐसा काम नहीं किया कि सरकारी स्कूल को प्राइवेट से भी better कर दिया है, सरकारी अस्पताल और महला क्लिनिक को भी प्राइवेट से भी better कर दिया है, दिल्ली में 4 लाख बच्चे, 4 लाख बच् जो एक इमानदार और पड़ा लिखा अगर कोई नेता है देश भर में वो अर्विन केजरिवाल है और अर्विन केजरिवाल का प्रतीक अदिब्रूगर में हमारे मनोध दानवार हैं ये भी एक एजुकेटेड नेता हैं बहुत यहां के लोगप्रिया नेता है तो आज हमने ये कारिक्रम शुरूग किया है अगले 10 दिनों में हम डिब्रूगर के हर घर में जाएंगे और ये मैसेज लिके जाएंगे कि डिब्रूगर से हर हालत में आम आदमी पार्टी को जिताना है सार फिलेल टिकेट मिलने बीजेपी का पार्टी केंजर मंती सुरबंद सुनवाल का टिकाट अभी पजाज में चल रहा है आप किस तरग्या से बीजेपी का बगल में खड़ा होगे देखे हमारा काम है जनता को एक इमानदार और पड़ा लिखा नेता का ऑप्शन देना एक नई प्रकार की राजनीती का ऑप्शन देना और हमने देखा है दिल्ली में जब आम आदमी पार्टी लड़ी थी तो सब बोलते थे कि दिल्ली में तो इतने बड़े बड़े दिग पार्टी जब खड़ी हो जाती है, आम आदमी पार्टी जब चुनाऊं के मैदान में आwiąजा जाती है, तो मेरे ख्याल से यह माईने नहीं रखता की कौन पहले मुखेमंतरी रहा था, कौन नहीं रहा था। सवाल यह पूछना है आसाम के लोगों को कि इससे पहले जो भी नेता है थे उन्होंने क्या आपके मुद्धों पड काम किया। उन्होंने क्या आपके बच्चों के लिए श्रिक्षा और स्वास्त और अस्पताल का इंदजाम किया और अगर नहीं किया तो ये मौका है कि एक नहीं प्रकार की राजनीती को जन्म देना है डिब्रुगर से मनोध अनवार जी को अरान अजीत आना है हुआ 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 है